Jharkhand के विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष केशव महतो कमलेश ने बैठक का आयोजन किया। कांग्रेस के जिला अध्यक्षों के साथ केशव महतो कमलेश ने चुनाव की रणनीति पर मंथन किया। कमलेश ने बताया कि सभी बिंदुओं पर कांग्रेस के जिला अध्यक्षों से संवाद किया गया। उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव से पहले हर जिले के कार्यकर्ता और जनता से वो संवाद करेंगे।
जिला अध्यक्षों की बैठक एक सतत प्रक्रिया है। महीना में कम से कम और विशेष परिस्थिति में हम लोग बैठक बुलाते हैं। तो सभी बिंदुओं पर आज हम लोगों ने फीडबैक लिया। हमारे साथ बैठक में प्रारंभ में माननीय विधायक दल के नेता माननीय मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव भी थे उपस्थित, और उसी के तहत जिला अध्यक्षों के साथ जो हमारा एक संवाद कार्यक्रम चल रहा है कांग्रेस जनों के साथ में, और नौ जिला तक अभी तक हम लोगों ने ये संवाद कार्यक्रम किया है। फिर अगला कार्यक्रम हम लोगों का कई जिलों का है, जिसमें कल हम लोग सिमडेगा जा रहे हैं। हमारे नव नियुक्त मनोनीत माननीय श्री सप्तगिरी शंकर उल्का जी और डॉक्टर श्री बेला प्रसाद, ये दोनों कल नौ बजे एयरपोर्ट पर आएंगे और सीधे हम लोगों के कार्यक्रम जो सिमडेगा में आयोजित है वहाँ भाग लेंगे संवाद आपके साथ कार्यक्रम में। तत्पश्चात सात बजे जो पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की मीटिंग है, जो पहले पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी थी पूर्ववर्ती, उनके माननीय सदस्यों के साथ और कुछ नए सदस्य भी होंगे जो किसी कारण बस छूट गए होंगे, उन लोगों को भी शामिल करके वो बैठक होगी। प्रमुख जोनों के साथ वह संवाद करेंगे और सात तारीख को लालगुटुआ बैंक्वेट हॉल में विस्तारित प्रदेश कार्यकारिणी समिति की बैठक होगी। उसके बाद माननीय विधायक, माननीय जिला अध्यक्ष लोगों के साथ वन टू वन वो लोग भेंट करेंगे। फिर वे डॉक्टर सप्तगिरी शंकर माननीय सांसद जो उड़ीसा के हैं वह फिर दिल्ली चल जाएंगे और दूसरे जो डॉक्टर श्री बेला प्रसाद हैं हमारे साथ फिर चल जाएंगे हम लोग चाईबासा, सरायकेला, आपका जमशेदपुर, बोकारो, धनबाद, ये कार्यक्रम में हम लोग रहेंगे। तो ये कार्यक्रम हम लोगों का बराबर जनता से संपर्क, जनता से संवाद, कार्यकर्ताओं से संवाद, ये कार्यक्रम जारी है। उसी की कड़ी में आज सभी प्रखंड जिला अध्यक्षों के साथ हम लोगों की बातें हुई।
वहीं केशव महतो कमलेश ने कहा कि विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस के कार्यकर्ता तैयार हैं। उन्होंने कहा कि बूथ कमेटी से भी कांग्रेस के नेता संवाद करेंगे। महतो ने कहा कि विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के टिकट देने के फॉर्मूले पर भी चर्चा हुई।
और हम लोगों ने देखा कि सभी बहुत उत्साहित हैं आगामी चुनाव को लेकर, काफ़ी मतलब तैयार हैं। जब भी चुनाव आए सब एकदम सक्रिय हैं और ज़मीन स्तर के, हमारे ग्राउंड स्तर के जो बूथ कमेटी के लोग हैं, उन लोगों से भी ये लोग जा कर के अपना संवाद करेंगे। बीच बीच में तो कर ही रहे हैं, क्योंकि वही निचले स्तर के हमारे कड़ी हैं, स्तंभ हैं, वही हमारे मेरुदंड हैं। तो मोटा मोटी आज और अभी विधानसभा का जो चुनाव होने वाला है, उसमें इन लोगों को हम लोगों ने कहा है कि जितने भी आवेदन आए हैं उसमें जो क्राइटेरिया है वह कब से हमारे पार्टी में है, किस सेवा भाव से, समर्पण भाव से उन्होंने का, काम किया है, किस तरह वह अपने जिला, प्रखंड या प्रदेश के द्वारा आयोजित कार्यक्रमों का दायित्व का निर्वहन किया गया है, जो दायित्व उन्हें दिया गया था उसका कहाँ तक किया है। सोशल इंजीनियरिंग में उस क्षेत्र में जो पॉपुलेशन है उसकी लोकप्रियता क्या है, उसके बाद वह कहाँ तक बढ़ते हैं, उनकी समाज में क्या पॉइंट है, सारे बिंदुओं पर डिटेल से डिस्कस हो रही है। उसी पर ये लोग अपना जो मंतव्य देंगे, फिर उसको प्रदेश इलेक्शन कमेटी में हम लोग विचार करेंगे। लेकिन सभी आवेदकों की सूची को हम लोग इनलिस्ट कर लिए हैं और ये सूची ए आई सी सी तक जाएगी। जितने आवेदकों की सूची हमारे ए आई सी सी तक जाएगी और उसी ए आई सी सी की सूची के में ही इन लोगों को कुछ नामों को सिलेक्ट करना है। वह उसके बाद प्रदेश इलेक्शन कमेटी में होगी, फिर आगे स्क्रीनिंग होगा। इस तरह से एक प्रक्रिया जो हमारे अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी द्वारा निर्धारित है, उसी के तहत ये सारे कार्यक्रम किए जा रहे हैं।
अगर हेमंत सोरेन को सत्ता में वापसी करनी है तो कांग्रेस को बेहतर प्रदर्शन करना होगा। हालाँकि कांग्रेस किस हद तक अपने मिशन में सफल होगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए Ranchi से आशुतोष सिन्हा की रिपोर्ट।
उस
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।